Welcome students, class 10th के आपके जो फर्स्ट फ्लाइट बुक के उसके द hundred dresses के पार्ट 1 और पार्ट 2 में जो हमने आपके पहला वीडियो बनाया था उसमें वांडा से रिलेटेड सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और वांडा का कैरेक्टर स्केच लिया था। आज हमने आपके मेडी से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और साथ ही मेडी का कैरेक्टर स्केच भी प्रिपेयर किया है और ये सब हमने आपके ये जो कैरेक्टर स्केच प्रिपेयर किया है इसी में से सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो दूसरे क्वेश्चंस बन रहे हैं उनके भी आंसर्स बना लिए हैं, जो कि मैं आपको समझाऊंगा, क्वेश्चंस बताऊंगा और उन आंसर्स को कैसे लिखना है वो भी समझाऊंगा। मैटर यही रहेगा, आपको अलग से कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले इसका हिंदी ट्रांसलेशन समझ लेते हैं। Maddie is a close friend of Peggy, यानी जो मेडी है वो पेगी की क्लोज फ्रेंड है। She is also poor like Wanda, वो भी वांडा की तरह क्या है, गरीब है। She is embarrassed by the questions Peggy asked Wanda because she knows the poverty. वो एम्ब्रेस्ड यानी कि दुखी होती है, निराश होती है, बाय द क्वेश्चंस, जो क्वेश्चंस पूछती है पेगी वांडा से, क्योंकि वो भी पुअर्टी यानी गरीबी को जानती है। कौन? Maddie. She also puts on somebody's worn out clothes, वो भी दूसरे के दिए हुए पुराने कपड़े पहनती है मेडी। जब वांडा पुराने कपड़े पहन के आती थी तो मेडी भी उसके जैसी ही थी। But she is different from Wanda, she never says that she has a hundred dresses. लेकिन किस मामले में वो अलग थी? एक तो वो वांडा से कैसे डिफरेंट थी कि वो किसी से कभी नहीं कहती थी कि उसके 100 पोशाकें हैं, उसके पास में 100 पोशाकें हैं। She does not have a funny name, उसका कोई मजाकी नाम भी नहीं था। She doesn't live at Bogging Sides, और वो बोगिंग साइट्स में भी नहीं रहती थी। She doesn't ask Peggy to stop teasing Wanda because she thinks that if she does so, she will be the next target of Peggy. वो वांडा को सताने के लिए पेगी को नहीं कह पाती है कि उसको मत सताओ। क्यों? क्योंकि वो सोचती है कि यदि वो ऐसा करती है तो पेगी का नेक्स्ट टारगेट मेडी रहेगी। वो समझ गई इस बात को। She pictures herself in the school yard and Peggy asks her the same questions. उसे अपने आप को वो स्कूल यार्ड में पिक्चर्स करती यानी कि कल्पना करती है कि जहां वांडा खड़ी हुई है वहां वो खड़ी है और वही प्रश्न पेगी उससे पूछ रही है, तुम्हारे कितनी पोशाकें हैं, कितने शूज हैं, वो सब।
After Wanda's leaving the school she thinks hard about Wanda. जब वांडा स्कूल छोड़कर चली जाती है तो उसके बारे में बहुत ज़्यादा सोचती है। Wanda's house reminds Maddie of Wanda's blue dress. Wanda का मकान मेडी को उसके उस नीली पोशाक के याद दिलाता है। Wanda's house and its sparse little yard looked shabby but clean like Wanda's blue dress. Wanda का मकान और इसका चितराया हुआ आंगन भी उसी तरह से भी मटमेला था, लेकिन स्वच्छ था वांडा की नीली ड्रेस की तरह। She also thinks about her glowing pictures of those hundred dresses lined up in the classroom. उसे याद आती है, वो सोचती है उन चमकती हुई तस्वीरों के बारे में जो सौ पोशाकें उसने बनाई थी, जो कक्षा कक्ष में बहुत व्यवस्थित तरीके से लगी हुई थी। Maddie makes an important decision that in future she will not stand by and say nothing when someone is making fun of others. आज से मेडी एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन भी लेती है कि फ्यूचर में अगर कोई भी किसी को सता रहा होगा तो वो अब स्टैंड बाय, चुप नहीं रहेगी। She will speak up, वो बोलेगी, इवन if भले ही it means losing Peggy's friendship, चाहे पेगी से दोस्ती को क्यों ना खोना पड़े। तो ये तो हो गया इसका कैरेक्टर स्केच और इसका हिंदी ट्रांसलेशन। अब इससे बनने वाले सारे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस के आंसर्स भी हम इसी से बना देंगे। आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन लिया है, why is Maddie embarrassed by the questions Peggy ask Wanda, is she also like Wanda और she is different. Maddie जब पेगी वांडा से प्रश्न पूछती है तो क्यों एम्ब्रेस्ड हो जाती है, क्यों दुखी हो जाती है, क्या वो भी वांडा की तरह है या अलग है। अब ये एम्ब्रेस्ड वाला हमने लिखा तो शी इज आल्सो पुअर, कौन? सी। अब ये सी की जगह आप मेडी लिख दें, शी इज आल्सो पुअर, वो भी गरीब है, और इसका आंसर आप लिख दें बोगिंग साइट्स तक, इसमें आपका answer complete. Question number two, why doesn't Maddie ask Peggy to stop teasing Wanda. Maddie Peggy से वांडा को नहीं सताने के लिए क्यों नहीं कह पाती है? What is she afraid of, वो किससे डरती है, किस बात से डरती है? She doesn't ask Peggy, she doesn't ask Peggy. अब सी की जगह भी आप मेडी लिख दें और सेम क्वेश्चंस तक आपको ये आंसर यहां तक लिख देना है। मैंने स्टार्ट के और लास्ट के वर्ड्स हर क्वेश्चन के आंसर के साथ लिखे हुए हैं। Question number three, Why does Wanda's house remind Maddie of Wanda's blue dress? Wanda का मकान मेडी को वांडा की ब्लू ड्रेस के बारे में कैसे याद दिलाता है? तो आपको इसका आंसर लिखना है वांडाज हाउस से, और वांडाज हाउस के बाद में आपको ये आंसर लिखना है ब्लू ड्रेस तक। अब ये आपको वांडाज हाउस तो ये रहा, और इसको आपको लिखना है ब्लू ड्रेस तक, यहाँ तक लिख देना है, यहाँ से लेकर यहाँ तक। Question number 4, what does Maddie think अब हार्ड अबाउट? मेडी किस बारे में बहुत ज़्यादा सोचती है? What important decision does she come to? वो क्या महत्वपूर्ण निर्णय लेती है? तो आफ्टर वांडाज लिविंग से लेकर पेगीज फ्रेंडशिप तक पूरा लिखते हैं। Question number 5, most important, what important decision did Maddie make? अभी हमने पढ़ा क्या महत्वपूर्ण निर्णय मेडी ने लिया। Why did she have to think hard to do, उसे इतना कठोर क्यों सोचना पड़ा। और what was Maddie decision about picking on someone, और मेडी का क्या निर्णय लिया था किसी को सताने के बारे में। अब आपको इसका आंसर लिखना है मेडी मैक से लेकर फ्रेंडशिप तक, यानी कि ये तो रहा आपके मेडी मैक्स। अब यहाँ पर आपको मैक्स की जगह ये जो क्वेश्चन है ये पास्ट में दिया हुआ है, तो इतना सा करना है, मैक्स की जगह मेड लिख देना है और ये विल की जगह वुड लिख देना है, और यहाँ पर जहाँ पर भी आपके इज आया तो यहाँ वॉज कर देना है। तो इसको पास्ट में आपको चेंज कर देना है और ये लिख देना है। अगर प्रेजेंट में आए तो आपको वैसा का वैसा ही लिख देना है। इसके बाद में इसमें अगर ये क्वेश्चन जुड़ा हुआ है जैसे why did she have to think hard to do, उसे ऐसा करने के बारे में क्यों सोचना पड़ा, तो इसमें हमें, हमने क्या किया, इसका थोड़ा जो वर्ड लिमिट है वो बढ़ा दी है, क्योंकि ये क्वेश्चन बिल्कुल इससे थोड़ा अलग है, केवल मेडी के डिसीजन के बारे में ही है, इसलिए हमने दो लाइन साथ में लिख दी है। जैसे she had no way of making things right with Wanda, उसके पास वांडा के साथ तो परिस्थितियां ठीक करने का मौका नहीं मिला, बट फ्रॉम नाउ, लेकिन आज से on she would never make anybody else unhappy again, वो किसी को दुखी नहीं रहने देगी। ये तो हुआ इंपॉर्टेंट डिसीजन का। अब question number 6, draw character sketch of Maddie. Maddie का कैरेक्टर स्केच बनाइए, तो मेडी से लेकर और फ्रेंडशिप तक आप पूरा का पूरा लिख दें। तो ये हमने आपके टोटल 6 क्वेश्चंस और उसका एक आंसर प्रिपेयर किया है। ये मैटर आप इसे अच्छे से याद करें और कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, अपने फ्रेंड्स को ज़रूर शेयर करें, इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और अपने चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। स्टूडेंट्स, thank you.